हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है व्यथा। बहू कुछ नाश्ता दे दो, आज नाश्ता नहीं मिला। कमरे में दोपहर बारह बजे सो रही बहू को ससुर जी ने आवाज़ लगाई। अंदर से कर्कश सी आवाज़ आई, मेरी तबीयत खराब है बाबूजी, मुझसे कुछ ना कहिए, जाइए किसी और से कहिए। कहकर बहू शिवानी सो गई बिना देखे कि उस बुजुर्ग ने सुबह से कुछ नहीं खाया। किशन जी की आंखों से आंसू छलक आए। जाकर पोती से बोले, पारुल बिटिया नाश्ता दे दे कुछ, तेरी माँ बीमार है शायद। पारुल को माँ ने ही तो संस्कार दिए थे, तो माँ से अलग कहाँ थी। बिना हिचके बैग उठाती हुई बोली, दादाजी मुझसे कुछ ना कहिए, मेरे क्लास का समय हो गया, मैं तो चली। पोती की बात सुन सन्न खड़े रह गए किशन जी और पारुल चली गई। वो बैठ गए अपनी चौकी पर। जब से गांव छोड़ इस घर में आए कभी अपनापन ना मिला। गांव में जैसी सारी खुशी की पोटली छोड़ आए। बड़े चाव से गांव से शहर आए थे किशन जी। बेटे का घर बन गया, बेटा बहू के साथ रहूंगा कहते हुए अपने दोस्त मित्रों से विदा ली थी किशन जी ने। लेकिन ये दिन देखना होगा ये कभी नहीं सोचा था। अपने आप को संयत कर उठे और मोहल्ले की दूसरी गली में रहती थी उनकी बेटी अन्नू। जेठ के तेज चिलचिलाती धूप में तेज कदमों से चलते हुए पहुंचे। बेटी के दरवाजे पर दस्तक दी, लेकिन दुख का ऐसा भाव आ रहा था कि जी हो रहा था कि दरवाज़ा खोलने से पहले ही चले जाएं। कैसे बेटी से रोटी मांगूंगा, कैसे कहूंगा कि मैं भूखा हूं। सोचते हुए वापस मुड़ ही रहे थे कि बेटी ने दरवाज़ा खोला। पिता को इस समय देख वो हैरान थी। बाबूजी आप आइए ना, लेकिन इतनी धूप में आप क्यों निकले बाहर, आइए बैठिए तो यहाँ। कहते हुए जल्दी से पंखा और कूलर चला दिया और भागकर पानी का गिलास ले आई। पानी नहीं बिटिया, दो रोटी खिला दे। कहते हुए सर झुक गया किशन जी का, आंखों में आंसू आ गए। अन्नू भागकर रसोई गई, रोटी दाल सब्जी थाली में डाला और भागकर ले आई। उस पल में कुछ सोचने समझने की ताकत खो दी थी जैसे अन्नू ने। पिता के सामने थाली रख दी और बैठ गई वहीं पास। कुछ मिनट में ही रोटी साफ हो गई। खाकर तृप्त हुए तो बेटी ने डरते डरते पूछा, बाबूजी क्या हुआ, भाभी घर में नहीं थी क्या, आप ऐसे? पिता ने बेटी की आंखों में झांका, फिर कह दी अपने मन की व्यथा, जिसे सुनकर अन्नू सन्न रह गई, आंखों से आंसू बह चले। ये वही पिता हैं जिनके उगाए अनाज और सब्जी से बड़े संयुक्त परिवार का पेट भरते, बाकी बचे अनाज और सब्जियों से गांव के गरीब का पेट भरता था। आज वही पिता दो रोटी के लिए तपती दोपहरिया में पैदल चले आए और हद तब हुई जब देखा कि पिता बिना चप्पल के आए थे। उस दुख और विषाद से अपने शरीर के जलते पैर का भी ध्यान ना रहा। अभी पिता के साथ बैठी थी कि प्रवेश आए। सारी बात सुन प्रवेश ने किशन जी से वादा लिया, बाबूजी क्या मैं आपका बेटा नहीं हूँ? आज के बाद कल से रोज़ सुबह नाश्ते के समय आप यहाँ आएंगे। बेटी के घर का नहीं खा सकते, लेकिन बेटे के घर तो खा सकते हैं। किशन जी के आंखों से आंसू बह चले। प्रवेश ने उनका हाथ थाम लिया।
बाबूजी आप किसी बात का दुख ना करें, बेटी है आपकी और सब कहते हैं ना कि बेटियां बड़ी होकर माँ बन जाती हैं, तो चलिए देखते हैं कि आपकी बेटी मातृत्व के दायित्व का निर्वाह कर पाती है या नहीं। कहते हुए प्रवेश हा हा करके हंसने लगे और उनकी हंसी सुन किशन जी भी मुस्कुरा उठे। प्रवेश के सिर पर स्नेहिल हाथ रख उठे और चले गए। दूसरे दिन बाबूजी आए। ठीक नाश्ते के समय अन्नू देख खुश हो गई। बाबूजी का हाथ थाम डाइनिंग टेबल पर बिठाया। तो देखा बाबूजी ने सफ़ेद गमछे में छोटी सी गठरी पकड़ी थी। उसे देख अन्नू ने कहा, बाबूजी क्या है गमछी में, लाइए रख दूं, आप नाश्ता कर लीजिए। किशन जी ने वो गठरी खोल दी। बेटी के सामने ढेर सारे फूल थे। ले बिटिया रख दे पूजा की टोकरी में, दामाद जी की पूजा के लिए फूल चाहिए होते हैं ना, अब रोज मैं फूल ले आऊँगा। अन्नू ने फूल ले लिया और आज अपने पिता कमज़ोर नहीं लगे, मजबूत लगे, ठीक वैसे ही जैसे पहले वो सबका पोषण करते थे। आज ईश्वर के लिए फूल लेकर आए, इससे बड़ा और क्या हो सकता था। उन्होंने तो एक पिता के भावों को भी सहेजा था कि बेटी के घर खाली हाथ नहीं जाना। उनके लाए फूलों से आज ईश्वर की पूजा कर प्रवेश भी खुश हो गए। ऐसी दिव्य अनुभूति उन्हें कभी हुई ही नहीं थी। बस फिर क्या था, अब रोज बाबूजी ठीक नाश्ते के समय फूल लेकर हाजिर हो जाते और अन्नू उन्हें भरपेट नाश्ता कराकर तृप्त पिता को देख बेटी के होने का कर्तव्य निभाकर खुश थी। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।